Hi twelfties, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज की इस वीडियो में हम अगेन India China Pakistan का कंपैरिजन करेंगे किसी और चीज़ पर जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग है हम लोगों के लिए और हमारी इकॉनमी में जानना हमें बहुत ज़रूरी है ये चीज़। सो गाइस वो क्या है? सेक्टरल कंट्रीब्यूशन, यानी कि Sector Wise contribution India का, China का, Pakistan का कितना है वो आज हम देखेंगे। तो गाइज अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो आपको पता है मैं क्या कहने वाली हूँ। आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को प्रेस करें फॉर न्यू मोर वीडियोस। और आप अपने डाउट कहाँ पूछ सकते हो, या तो फिर youtube पर कमेंट के थ्रू या फिर इंस्टाग्राम पर Tabitamassey आईडी है, वहाँ पे मैसेज कर सकते हो। सो गाइज इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लो जल्दी से। अब यहाँ पर हम लोग काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक करने वाले हैं जो है sector wise contribution. Guys sector wise contribution किस चीज़ में, सेक्टर, Sector Wise जीडीपी में हम कितना कंट्रीब्यूट करते हैं। देखो तीन सेक्टर होते हैं इकोनॉमी में प्रोडक्शन के लिए, agriculture, industry and services. Agriculture बोले तो खेती, इंडस्ट्री बोले तो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट एंड सर्विसेज आपको पता है हमारे देश में, जैसे banking, transportation and many more. ठीक है, अब गाइस India कितना कंट्रीब्यूट करता है Sector Wise अगर हम बात करें तो India जो है एग्रीकल्चर से 17% कंट्रीब्यूट करता है जीडीपी में, जबकि इंडस्ट्री 30% एंड सर्विस सेक्टर से हम 53% कंट्रीब्यूट करते हैं अपने जीडीपी में। तीनों को टोटल करोगे 100% बनेगा। अब खास बात क्या है गाइज, India का जो एग्रीकल्चर से प्रोडक्शन है वो, अ, कंट्रीब्यूशन जो है जीडीपी में वो 17% है, बट India की आधी जनसंख्या एग्रीकल्चर पर डिपेंड है, यानी कि हमारी आधी जनसंख्या किस पर डिपेंड है, एग्रीकल्चर सेक्टर पर। और जो हमारा 21% है, ये क्या है गाइज, ये डेटा, ये डेटा है आपका वर्कफोर्स का। वर्कफोर्स किसे कहते हैं, जो लोग हमारे देश में काम कर रहे हैं। तो हमारे देश में जो लोग काम कर रहे हैं उसमें से 50% एग्रीकल्चर सेक्टर में काम कर रहे हैं, 21% इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं जिसका कंट्रीब्यूशन 30% है, और 29% लोग सर्विस सेक्टर में काम कर रहे हैं जिसका कंट्रीब्यूशन 53% है। तो पहले मैं एक चीज आपको बताऊं गाइस, जितना ज्यादा हम एग्रीकल्चर से आगे बढ़ के इंडस्ट्रीज में, इंडस्ट्रीज से आगे बढ़ के सर्विस सेक्टर में जाते हैं, इट मींस हम डेवलपमेंट की ओर जा रहे हैं। तो ये एक पॉजिटिव इंडिकेटर माना जाता है। ठीक है, तो हमारी पॉपुलेशन भले ही ज़्यादा है लेकिन हाँ हम लोग डेवलपमेंट की ओर जा रहे हैं। India is a developing country, आप सब जानते हो। अब हम बात करते हैं China की गाइस। देखो China का एग्रीकल्चर से जो प्रोडक्शन है वो सिर्फ 9% कंट्रीब्यूशन है जीडीपी में, कितना है? सिर्फ 9%। ऐसा क्यों है कि China का कंट्रीब्यूशन जीडीपी में बड़ा कम है? सो गाइज उसके पीछे रीज़न जो है वो ये है, एग्रीकल्चर सेक्टर वहाँ कम है। कितना कम है? तो जितना China का एरिया है ना, उसमें सिर्फ उसके पास जो कल्टीवेटेड एरिया है, यानी कि जहाँ वो खेती कर सकता है, वो सिर्फ 10% है। 90% एरिया पे तो वो खेती कर ही नहीं सकता है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, उसका जो 10% एरिया है ना, वो India का, अ, जो कल्टीवेटेड एरिया है उसका 40% है। तो भी <laughs> China के पास काफ़ी अच्छा एरिया है, लेकिन वहाँ की सॉइल कंडीशन जो मतलब, अ, क्लाइमेट कंडीशन वगैरह इतनी अच्छी नहीं है। India की तो माशाल्लाह बहुत अच्छी है, तो उधर का इसलिए एग्रीकल्चर में कंट्रीब्यूशन बहुत कम है, 9%। आपको एक खास बात बताती हूँ, China की 80% गाइस पॉपुलेशन जो है वो एग्रीकल्चर पर पहले डिपेंड थी, लेकिन हम लोगों ने China की हिस्ट्री में पढ़ा कि उन्होंने great leap forward campaign चलाया था, जिसमें क्या कहा था उन्होंने कि भाई इंडस्ट्रीज सेटअप करो, अपने मकानों के पीछे ही इंडस्ट्रीज सेटअप कर लो। जिसके बाद क्या हुआ गाइस, इंडस्ट्रीज जो है लोग, अ, क्या कहते हैं एग्रीकल्चर से हर के इंडस्ट्रीज में आए, और इंडस्ट्रीज में देखो उनका कंट्रीब्यूशन कितना है, 43%, जो कि India से काफ़ी ज़्यादा है। हालांकि अगर सर्विस सेक्टर की बात करें तो 48% है, India से कम है, लेकिन वो लोग एग्रीकल्चर में से कम कंट्रीब्यूशन करते हैं, इंडस्ट्री से ज़्यादा करते हैं। तो जो उनकी इतनी पॉपुलेशन डिपेंड थी एग्रीकल्चर पे, वो फिर शिफ्ट हो गई थी, ठीक है। और, और China में इंडस्ट्रियलाइजेशन का काफ़ी अच्छा प्रोसेस हुआ था। तो ये आपको कहाँ पता चलता है, great leap, great leap forward campaign में, ठीक है। अब गाइज इसके बाद नेक्स्ट चीज़ जो है हमारी, दैट इज सर्विस सेक्टर में ये लोग कंट्रीब्यूट कर रहे हैं 48% ऑफ जीडीपी। अगर हम इधर की पॉपुलेशन की बात करें तो इनकी पॉपुलेशन का 28% एग्रीकल्चर सेक्टर में है, 29% इंडस्ट्रीज में है, जो कि लगभग बराबर ही है। 43% इनके एम्प्लॉ-, अ, जो वर्कफोर्स है वो सर्विस सेक्टर में है, यानी कि काफ़ी ज़्यादा है लोग जो सर्विस सेक्टर में है। अब इसके बाद Pakistan की बारी। सो Pakistan गाइस अपनी जीडीपी में 25% कंट्रीब्यूशन करता है एग्रीकल्चर सेक्टर से, उसके बाद इंडस्ट्रीज से 21% करता है, जो कि काफ़ी कम है। एक इंडस्ट्री सेटअप होना चाहिए, मतलब देश को आगे बढ़ाने के लिए हमें एग्रीकल्चर से मूव ऑन होकर इंडस्ट्रीज और उससे सर्विस सेक्टर में आना होगा। और हालांकि अगर हम सर्विस सेक्टर देखें तो उसका बड़ा ज़बरदस्त है, 53 से भी ज़्यादा 54% वो अपने सर्विस सेक्टर से अपनी जीडीपी में कंट्रीब्यूशन करता है। पॉपुलेशन की बात करें तो पॉपुलेशन उसकी भी एग्रीकल्चर सेक्टर में ज़्यादा है, 43% अराउंड है, जबकि इंडस्ट्री में सिर्फ 23 है और सर्विस सेक्टर में 34 है। तो अगर मैं एक बात कहूँ आपको कि इंडस्ट्रीज में दोनों तीनों देशों की तीनों देशों की ट्वेंटीज़ में उनका कंट्रीब्यूशन है वर्कफोर्स का।
ठीक है। अब India, China, Pakistan, अगर आप तीनों देशों को देखोगे गाइस तो तीनों ने डेवलपमेंट की ओर ऑफ कोर्स बढ़ रहे हैं। India का भी सर्विस सेक्टर की ओर झुकाव हुआ, जिससे वो डेवलपिंग कंट्रीज़ में आता है। China तो माशाल्लाह बहुत अच्छा डेवलपमेंट कर चुका है, आ, आप चाहे वहाँ के टेक्नोलॉजिकल या कई सारे प्रोडक्ट्स आप देख सकते हो। इसके अलावा Pakistan भी डेवलपमेंट की ओर जा रहा है। तो ये था sector wise contribution guys. I hope आप लोगों को समझ आया होगा। इसके अलावा यहाँ पर हमारी वर्कफोर्स थी, वर्कफोर्स में यहाँ पे मैं टोटल लिखना भूल गई, हंड्रेड हंड्रेड आएगा गाइज, ठीक है, कि हमारी कितनी परसेंटेज है जो काम कर रही है किन किन सेक्टर में, तो वो आप याद करो या समझ लो, वो ज़्यादा ज़रूरी है। और क्वेश्चन आपको बेसिकली डिफरेंस करना या कंपैरिजन करना ही आता है। सो आई होप आपको ये समझ आया होगा। अगर फिर भी कोई डाउट है तो आप youtube पर कमेंट के थ्रू पूछ सकते हो। Thank you.